नमस्कार दोस्तों, तो स्वागत है आपका हमारे YouTube channel it's MERAKI पर। तो इसके फर्स्ट पार्ट में हमने डिस्कस किया था Historical School of Jurisprudence का इंट्रोडक्शन, और हमने डिस्कस किया था कि किस तरीके से ये जो फिलॉसफी है, जो स्कूल ऑफ थॉट है, वो डेवलप हुआ। अब इसके सेकंड पार्ट में हम डिस्कस करेंगे इसके कैरेक्टरिस्टिक्स को, Historical School of Jurisprudence के कैरेक्टरिस्टिक्स को। तो इसका जो पहला कैरेक्टरिस्टिक है वो है वोक्सगीस्ट। वोक्सगीस्ट, तो वोक्सगीस्ट का मतलब क्या होता है? वोक्सगीस्ट का मतलब होता है नेशनल स्पिरिट। नेशनल स्पिरिट यानी कि वो भावनाएँ जो एक कम्युनिटी को, एक सोसाइटी को या एक कंट्री को आपस में, मतलब उस कंट्री के लोगों को आपस में जोड़ के रखती है। फॉर एग्जाम्पल, अगर हम इंग्लैंड की बात करें तो इंग्लैंड के अंदर में एक कॉमन रिलीजन है क्रिश्चियनिटी, तो वो जो रिलीजन है वो वहाँ के लोगों को एक दूसरे से जोड़ती हैं, एक दूसरे से जोड़ के रखती हैं। अगर हम, अगर हम यूरोप के अंदर अलग-अलग कंट्रीज़ की बात करें तो अलग-अलग कंट्रीज़ की अलग-अलग लैंग्वेज है। तो वो जो लैंग्वेज है किसी एक कंट्री की पर्टिकुलर लैंग्वेज है, let's say German, तो जर्मन, जर्मनी की जर्मन एक लैंग्वेज है, फ-, फ्रांस की फ्रेंच लैंग्वेज है, स्पेन की स्पेनिश है। तो ये जो अलग-अलग लैंग्वेज हैं ये अलग-अलग कंट्रीज़ के अंदर वहाँ के लोगों को एक दूसरे से जोड़ के रखती हैं। तो इससे क्या होता है कि एक कॉमन फीलिंग उनकी आती है, एक we feeling वो महसूस करते हैं, तो मतलब यूनाइटेडनेस की एक फीलिंग महसूस करते हैं, और वही फीलिंग जो है वो नेशनल स्पिरिट है। तीसरी, अगर हम एक, अगर हम बात करें इंडिया की, तो इंडिया के अंदर ना ही कोई कॉमन रिलीजन है, ना ही कोई कॉमन लैंग्वेज है, लेकिन हमारे पास एक कॉमन हिस्टोरिकल बैकग्राउंड है कि हम सब, अ, कि सब धर्म के लोगों ने, सब भाषाओं को बोलने वाले लोगों ने, मतलब अलग-अलग धर्म के लोगों ने, अलग-अलग भाषाओं को बोलने वाले लोगों ने मिलकर आज़ादी के लिए फाइट की थी। तो इससे एक we feeling निकल कर आती है कि हमने मिलकर इंडिपेंडेंस, अ, इंडिपेंडेंस के लिए फाइट किया था, तो हम सब एक हैं। तो ये जो, जो फीलिंग होती है कि हम सब एक हैं, वो अलग-अलग फैक्टर्स, जैसे हमने देखा religion, language, common historical background, तो ये जो अलग-अलग फैक्टर्स हैं वो इस टाइप की फीलिंग को प्रोड्यूस करते हैं। तो यही नेशनल स्पिरिट है। अब जो दूसरी बात Historical School of Jurisprudence के अंदर जो, मतलब वोक्स की इसके अंदर जो सेविग्नी बोलता है, वो कहता है law is like a language, law is like a language. अब इसका मतलब क्या है? तो बेसिकली सेविग्नी जो है वो लॉ को एक लैंग्वेज के साथ कंपेयर कर रहा है। अब क्या होता है कि हर एक, हर एक जगह की अलग-अलग लैंग्वेज होती है, हर एक कंट्री की अपनी अपनी लैंग्वेज होती है। अब वो कहता है कि जैसे एक कंट्री की लैंग्वेज दूसरी कंट्री के लोग नहीं बोलते हैं, या फिर हम ऐसे कह सकते हैं कि एक जगह की जो लैंग्वेज है, एक कंट्री की जो लैंग्वेज है, वो दूसरी कंट्री के लोगों के ऊपर इन्फोर्स नहीं किया जा सकता है। उसी तरीके से एक कंट्री का जो लॉ है वो दूसरी कंट्री के लोगों के ऊपर इन्फोर्स नहीं किया जा सकता है। अब इसने ऐसा बेसिकली क्यों कहा था? क्योंकि ऊपर हमने देखा कि जो प्रोफेसर थाइबॉट थे उन्होंने एक प्रपोजल रखा था कि हम नेपोलियन कोड को ही जर्मन के, जर्मनी के ऊपर जो है वो लागू कर देंगे। तो इसी चीज़ को अपोज करते हुए उन्होंने बेसिकली एक एग्जांपल दी थी कि law is like a language, जैसे हम लैंग्वेज को नहीं इम्पोज कर सकते उसी तरीके से हमें लॉ को भी इम्पोज नहीं करना चाहिए। जैसे लैंग्वेज वहाँ के लोगों, लोगों के कैरेक्टरिस्टिक्स से कंडीशनड होती है, मतलब जिस तरीके के वहाँ के लोग होते हैं, जैसी उनकी हैबिट्स होती है, जैसा उनका कस्टम होता है, उस तरीके की वहाँ लैंग्वेज होती है। उसी तरीके से लॉ भी वैसा ही होता है, वो वहाँ के कस्टम्स के हिसाब से है। आप उसे जर्मनी के अंदर कैसे लगा सकते हो, उसे कैसे इम्पोज कर सकते हो? तो बेसिकली यही बात थी। तो इन्होंने कहा था कि जैसे जर्मनी के अंदर भी वहाँ के लोगों की जो कैरेक्टरिस्टिक्स है उससे कंडीशनड लॉ होने चाहिए। तो इसी को यहाँ पे ये लिखा हुआ है कि law is like a language, it is also conditioned by the characteristics of the people, that is the national spirit. ठीक है, एक तो इसने वोक्सगीस्ट की बात की, दूसरी बात की law is like a language. अब तीसरी जो बात इसी से रिलेट करते हुए है कि ये कहते हैं कि law did not make its first appearance in the form of logical rule. Law ने लॉजिकल रूल्स के फॉर्म में सीधा ही सोसाइटी के अंदर अपनी अपीयरेंस नहीं दी, बल्कि it existed within each society. ये हर एक सोसाइटी के अंदर होता है, मौजूद होता है, और evolve and evolved in the form of customs and tradition. मतलब लॉ जो है ये सोसाइटी है, सोसाइटी के अंदर शुरू से ही लॉ होते हैं जो किसी कस्टम या किसी रिचुअल के फॉर्म में सोसाइटी के अंदर इवॉल्व हो रहे होते हैं। जो जूरिस्ट्स हैं या जो लॉ मेकर हैं उनका काम है बस इन्हें रिकग्नाइज करना। ठीक है, यही इनका काम होता है बस कि लॉ जो रिचुअल्स जो कस्टम सोसाइटी के अंदर हैं उन्हें लॉ की तरह रिकग्नाइज करो। रिकग्नाइज यानी कि उन्हें मान्यता प्रदान करो, उन्हें मानो कि यही लॉ है। तो ये है कि law did not make make its first appearance in the form of logical rule, it existed within each society and evolved in the form of customs and traditions. So Savigny stressed on the need for study and research of German history and culture for any reform in German law. ये सेविग्नी ने कहा। अब आगे भी सेम ही बात की गई है। ये वोकेशन जो है वो बेसिकली उसके बुक का टाइटल है, पूरा नाम कुछ, फुल नेम कुछ और है इसका, शॉर्ट में वोकेशन लिखा हुआ है। तो ये जो वोकेशन है इसी के अंदर इसने कहा था कि law is like a language and it is also conditioned and determined by the peculiar character of people by its national spirit that is Volksgeist. तो ये वोक्सगीस्ट का कॉन्सेप्ट था इसका। जो सेकंड कैरेक्टरिस्टिक है इसका, ये कहता है कि law can only be discovered or found and can not be artificially created. जो हमने ऊपर बात की कि लॉ जो होता है वो सोसाइटी के अंदर एग्जिस्ट करता है, ये सोसाइटी के अंदर रिचुअल्स और कस्टम्स के फॉर्म में इवॉल्व हो रहा होता है। The, the thing the jurist has to do is to recognise that law, not to create, not to artificially create that law. तीसरा।